मिहिर का अर्थ सूर्य होता है और सच्चे अर्थों में सम्राट mihir bhoj भारत में अपने समय के सूर्य थे। उत्तर भारत में प्रसिद्ध एक लोकोक्ति उनकी विरासत को चरितार्थ करती है। लोकोक्ति है, कहां राजा भोज कहां गंगू तेली। एक महान योद्धा, कुशल घुड़सवार होने के साथ उन्हें विद्वानों ने उनकी विद्वता के लिए कविराज की उपाधि भी दी थी। गुर्जर प्रतिहार के मूल पुरुष प्रभु श्रीराम के छोटे भाई लक्ष्मण को माना जाता है। इस हिसाब से आज के उत्तर भारत में पाए जाने वाली गुर्जर जाति का संबंध क्षत्रिय कुल से है। उनके वंश की लगभग 500 वर्ष की शासन काल भी इस बात की घोतक है। नागभट्ट प्रथम से लेकर गुर्जर प्रतिहार के अंतिम शासक तक अरब आक्रमणकारियों से लड़ते रहे, लेकिन उनमें लगातार 50 वर्षों तक युद्ध में अरबों के छक्के छुड़ाने वाले mihir bhoj की कहानी बेमिसाल और अद्वितीय है। ईस्वी सन 712 1152 के बीच लगभग 500 वर्षों तक गुर्जर प्रतिहार वंश ने अनेक युद्ध में बाहरी आक्रमणकारियों को हराया। उनके कमजोर होने के बाद ही महमूद गजनवी और मोहम्मद गोरी ने भारत के तरफ मुहिम की शुरुआत की। आज भारत की सनातन संस्कृति के वे सबसे बड़े ध्वज वाहक हैं। कुछ देर पर ही आपको सब समझ आ जाएगा कि कैसे mihir bhoj का साम्राज्य पश्चिम में सिंधु नदी से पूरब में बंगाल तक तथा उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में गोदावरी नदी तक फैला हुआ अत्यंत विशाल और समृद्ध क्षेत्र था। mihir bhoj विष्णु और शिव भगवान के भक्त थे तथा कुछ सिक्कों में इन्हें आदिवराह भी माना गया है। वराह जंगली सुअर के उपाधि के पीछे की कहानी यह है कि जिस तरह से भगवान विष्णु ने वराह अवतार लेकर हिरण्याक्ष से इस भूमि का रक्षा किया था, उसी तरह इस भूमि की रक्षा mihir bhoj ने की थी। मेहरौली नामक जगह इनके नाम पर रखी गई थी तथा राष्ट्रीय राजमार्ग 24 का बड्ढा भाग सम्राट mihir bhoj मार्ग के नाम से जाना जाता है। gurjar samrat mihir bhoj का शासनकाल 836 ईस्वी से 885 ईस्वी तक माना जाता है, यानी लगभग 50 वर्ष। सम्राट भोज के साम्राज्य को तब गुर्जर देश के नाम से जाना जाता था। प्रसिद्ध अरब यात्री सुलेमान ने भारत भ्रमण के दौरान लिखी पुस्तक सिलसिलुत तवारीख 881 ईस्वी में सम्राट mihir bhoj को इस्लाम का सबसे बड़ा शत्रु बताया है। साथ ही mihir bhoj की महान सेना की तारीफ भी की है, जो इनकी हिंदू धर्म की रक्षा में इनकी भूमिका बताने के लिए काफी है। 915 ईस्वी में भारत आए बगदाद के इतिहासकार अल मसूदी ने अपनी किताब मरूजुल महान में भी mihir bhoj की 8 लाख पैदल सैनिक और हजारों हाथी और हजारों घोड़ों से सज्जी इनके पराक्रमी सेना के बारे में लिखा है। इनकी राजशाही का निशान दांत निकाले चिंघाड़ता हुआ वराह जंगली सुअर था और ऐसा कहा जाता है कि मुस्लिम आक्रमणकारियों के मन में इतनी भय थी कि वे वराह यानी जंगली सुअर से नफरत करने लगे थे।
mihir bhoj की सेना में सभी वर्ग एवं जातियों के लोगों ने राष्ट्र की रक्षा के लिए हथियार उठाए और इस्लामिक आक्रांताओं से लड़ाइयां लड्ढी। सम्राट mihir bhoj के उस समय स्थानीय शत्रुओं में बंगाल के पालवंशी और दक्षिण का राष्ट्रकूट यादव कुल थे। इसके अलावे बाहरी शत्रुओं में अरब के खलीफा मौतसिम वासिक, मुतवक्कल, मुंतशिर, मौत मिदादी थे। अरब के खलीफा ने इमरान बिन मूसा को सिंध के उस इलाके पर शासक नियुक्त किया था जिस पर अरबों का अधिकार रह गया था। सम्राट mihir bhoj ने बंगाल के राजा देवपाल के पुत्र नारायण लाल को युद्ध में परास्त करके उत्तरी बंगाल को अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया था। दक्षिण के राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष को पराजित करके उनके क्षेत्र अपने साम्राज्य में मिला लिए थे। सिंध के अरब शासक इमरान बिन मूसा को पूरी तरह पराजित करके समस्त सिंध को गुर्जर प्रतिहार साम्राज्य का अभिन्न अंग बना लिया था। केवल मंसूरा और मुल्तान दो स्थान अरबों के पास सिंध में इसलिए रह गए थे कि अरबों ने गुर्जर सम्राट के तूफानी भयंकर आक्रमणों से बचने के लिए अनमहफूज नामक गुफाएं बनवाई हुई थीं, जिनमें छिपकर अरब अपनी जान बचाते थे। सम्राट mihir bhoj नहीं चाहते थे कि अरब इन दो स्थानों पर भी सुरक्षित रहें और आगे संकट का कारण बने, इसलिए उन्होंने कई बड़े सैनिक अभियान भेजकर इमरान बिन मूसा के अनमहफूज नामक जगह को जीतकर गुर्जर साम्राज्य की पश्चिमी सीमाएं सिंध नदी से सैकड़ों मील पश्चिम तक पहुंचा दी और इस प्रकार भारत देश को अगली शताब्दियों तक अरबों के बर्बर, धर्मांध तथा अत्याचारी आक्रमणों से सुरक्षित कर दिया था। साहस, शौर्य, पराक्रम, वीरता और संस्कृति के रक्षक सम्राट mihir bhoj जीवन के अंतिम वर्षों में 50 वर्ष तक राज्य करने के पश्चात हिंदू धर्म के संन्यास परंपरा के अनुसार अपने बेटे महेंद्रपाल को राज सिंहासन सौंपकर संन्यास वृत्ति के लिए वन में चले गए थे। किसी कवि ने उनके बारे में निम्न पंक्तियां लिखी है। दो तरफ समुद्र, एक तरफ हिमालय, चौथी ओर स्वयं वीर गुर्जर प्रतिहार थे। हर बार हर युद्ध में अरबों का हराया प्रतिहार mihir bhoj ऐसे प्रहार थे। हर हर महादेव, जय श्री राम। सब्सक्राइब Sanatan Aryavart.